हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान सबसे पहला सवाल जो गर्भवती महिलाओं के मन में आता है कि शिशु जन्म होने में कितना समय लगता होगा। तो प्रेगनेंसी की सबसे जटिल और कठिन प्रक्रिया होती है बच्चे के जन्म लेने की। इस दौरान महिलाओं के मन में अधिकतर आने वाला सवाल यही होता है। तो चलिए आज हम यही जान लेते हैं आज के वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चे का जन्म होना कोई भी छोटी बात नहीं होती है कि दर्द हुआ और तुरंत ही बच्चे का जन्म हो गया। दर्द होने पर गर्भाशय में संकुचन बनता है और दबाव बनने से यानी संकुचन बनने से बच्चेदानी का मुँह खुलना शुरू हो जाता है। पहले दर्द बिल्कुल हल्का हल्का रुक रुक कर होता है। यह धीमी प्रक्रिया लगभग दो से तीन घंटे तक चलती रहती है और दो घंटे बाद दर्द थोड़ा थोड़ा बढ़ना शुरू हो जाता है, यानी बच्चेदानी का मुँह पतला यानी हल्का सा खुलना शुरू हो जाता है। लेकिन जैसे जैसे दर्द बढ़ता जाता है, सर्विक्स चौड़ा होता जाता है। डॉक्टर के यहाँ जाने पर डॉक्टर दर्द का इंजेक्शन लगाते हैं और आपको तेज़ी से दर्द होना शुरू हो जाएगा। यह दर्द लगभग पाँच से बारह घंटे तक के लिए हो सकता है। यह निर्भर करता है आपके और आपके शरीर के मांसपेशियों पर। हर महिला में ये दर्द अलग अलग होता है। किसी किसी महिला में चार से पाँच घंटे में ही बच्चे का जन्म हो जाता है तो कुछ महिलाओं को बारह घंटे के बाद भी समय लग जाता है। कहते हैं कि जो महिला गर्भावस्था के दौरान काम, व्यायाम, टहलना आदि करती रहती है, उसे बच्चे के जन्म में आसानी होती है और बच्चे का जन्म जल्दी हो जाता है, क्योंकि उसकी मांसपेशियाँ ढीली होती हैं और गर्भाशय का मुँह भी जल्दी खुल जाता है और उसे प्रसव के दर्द से ज़्यादा नहीं गुजरना पड़ता। इसलिए आपने शायद देखा होगा या सुना होगा कि हमारी दादी नानियाँ पुराने ज़माने में गाँव में बहुत जल्दी ही बच्चे का जन्म हो जाया करता था, क्योंकि पुराने ज़माने के लोग बहुत ज़्यादा काम करते थे, उनके पास इतने सुख साधन नहीं थे जितने आज हम सब लोगों के पास हो गए हैं। इसलिए आज सिजेरियन डिलीवरी ज़्यादा होने लगी हैं। पहले तो सिजेरियन डिलीवरी होती ही नहीं थी, केवल नॉर्मल डिलीवरी ही होती थी। उसका कारण यही था कि पहले की महिलाएँ बहुत काम किया करती थीं, लेकिन आज बहुत ज़्यादा आराम और बहुत ज़्यादा प्रदूषित वातावरण की वजह से नॉर्मल डिलीवरी होना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। लेकिन आ, आप प्रेगनेंसी के दौरान यदि हल्के फुल्के काम करती रहती हैं, घर के सारे काम करती रहती हैं, तो आपको नॉर्मल डिलीवरी बड़े आसानी से हो जाएगी। कुल मिलाकर के आप प्रेगनेंसी में ये मत समझिए कि आप बीमार हैं तो आप काम ही ना करें। आप बीमार नहीं हैं, आप प्रेग्नेंट हैं। जैसे रहती हैं वैसे ही रहिए, बस खान पान पर ध्यान रखिए, थोड़ा बहुत अपने बच्चे पर भी ध्यान रखिए। तो फ्रेंड्स, वो कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसे वीडियोस देखना चाहती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। Thank you.